वेलकम स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर हम यहाँ पर सम्विधान के बारे में पढ़ रहे हैं और उसकी फीचर्स के बारे में हमने पढ़ा था पिछले दो लेक्चर्स में उसी को आज आगे बढ़ाते हुए नेक्स लेक्चर लाए हैं तो पहले जल्दी से एक बार रिवाइस कर लेते के हमने क्या बढ़ा था पहला हमने फीचर देखा था कि लिए sliturn constitution है अमारा फिर हमने फैक्ट जेखे थे कि यह क्यों इतना बढ़ा हो गया उसके बाद में हमने देखा था कि यह काफी देशों का सम्विधान पढ़के और उनका सोर्सिस देख संविधन बनाया हैं लेकिन बहते कंस्ट नहीं है उसके बाद हम ने हमने देखा था कि डीटिटी भी है jdुलिटी भी है हमारे constitution में फिर अबने हमारे देश में उनिटरी system क्या होता है और उसके क्या-क्या features रहे हैं भारत और British के parliamentary system में क्या फरक्या वो देखा था उसके बादने parliamentary sovereignty और judicial supremacy के बारे में हमने बात किया था due process of law और procedure established by law के बारे में भी उसके बादने हमने integrated और independent judiciary देखी थी कि हमारी judiciary में किस तरीके से supreme court है उसके अंडर फिर high court है और subordinate courts है और फिर independence judiciary की रहे उसके लिए क्या-क्या provisions constitution में रखे गए हैं और आज हम पढ़ने जा रहे हैं fundamental rights के बारे में तो fundamental rights जो है वो part third में रखे गए constitution के और हम इसे काफी detail में आगे पढ़ेंगे आज हम इसके एक summary ले लेते हैं कि fundamental rights में क्या है तो six different fundamental rights छे अलग-अलग fundamental rights रखे गए हैं समीधान में हो क्या-क्या है तो right to equality है freedom है expectation, freedom of religion और cultural and educational rights और constitutional remedies है इसमें आप देखेंगे तो right to equality है वो 14 से 18 आर्टिकल तक रखा गया है उसके बाद में जो right to freedom है उसे 19 से 22 आर्टिकल तक रखा गया है exploitation की बात करें तो 23 और 24 आर्टिकल है और जदि हम religion के freedom की बात करें तो 25 तो 28 ये आर्टिकल है उसका और cultural or educational rights की बात करें तो 29 है और constitutional remedies की बात करें तो 32 आर्टिकल है यानिक इसके बीच में 31 आर्टिकल पहले फ्रेम किया गया था लेकिन उसे निकाल दिया गया है constitution amendment करके उसे 31 आर्टिकल को निकाल दिया गया है से और उसके बारे में हम पढ़ेंगे कि क्या आर्टिकल था और से क्यों निकाला गया जब हम फंडामेंटल राइट्स को डिटेल में पढ़ेंगे तब तो fundamental rights जो है वो political democracy के बारे में बताते हैं कि हमारे हमारे पास यह सब rights हैं हर एक individual के पास यह rights है कि political democracy है कि आप कोई भी यह भारत का citizen है या नहीं है तो उनके ओपर यह rights applicable होते हैं उसके बाद में यह acceptable है कि अगर आपको यह rights follow नहीं करने दिया जा रहा है किसी किसी के द्वारा तो आप उनको code में यह बोल सकते हैं कि आपके rights कहानन हो रहा है इस तरीके से और fundamental rights वो उनकों पर कुछ restrictions भी लगाई जाती है जब emergency लगाई जाती है देश में तो जो rights हैं हमारे यह रद हो जाते है आप फिर claim नहीं कर सकते हैं कि हमारे rights का अनन हो रहा है तो उस समय किवाल article 20 और 21 जो है वो national emergency में यह याद रखने वाली बात है यहाँ पर कि कौन से rights हमारे वो रद नहीं होते हैं तो articles 20 और 21 जो है वो रद नहीं होंगे हमारे national emergency के दौरान भी बाकि सभी जो rights हैं वो रद ह हो जाएंगे हम इसके बारे में वापस जरूर पढ़ेंगे और काफी detail में पढ़ेंगे इसे उसके बाद में डायरेक्टिव प्रिंसिपल और स्टेक पॉलिसी है कि जो स्टेट है या फिर जिसे हम कहें कि जो हमारे सांसद या चुन करके हम जिसे भेजेंगे लेजिसलेशि लेकिन यह रखे गए हैं इन्हें पार्ट फॉर में रखा गया था उसके बाद में जो बियार अंबेडकर जी हैं उन्होंने कहा था कि यह नोवल फीचर है हमारे constitution के इन्हें तीन भागों में डिवाइड किया गये constitution में ऐसा कोई division नहीं है कि यह socialist हैं यह गांधियन है यह liberal intellectual हैं लेकिन हमने हमारे इसाफ से इसे तीन classification इसका इस तरीके से तीन हिस्सों में किया है और यह रखने का कारण यह था कि यह social और economic democracy के बारे में बताते हैं कि आपको आप यदि चुन के जाते हैं तो आपको एक principle देते हैं कि आपको यह चीजे directions देते हैं कि आपको यह citizens हैं वो आपको आगली बार चुनकर नहीं वेजेंगे यह उनके responsibility है उसके बाद में Constitution को Constitution में जो मिनर्वा मिल्स केस एक आया था 1980 में उस समय जो fundamental rights और directive principles है उसके उपर यह case आया था और यह और cases भी आया था इनके बारे में हम detail में आगे पढ़ेंगे लेकिन question यह था कि directive principles ज्यादा मत्वपोर्ण है या फिर fundamental rights तो यह सवाल के उपर Supreme Court ने काफी अच्छी तरह से judgment दिया था दो तीन केस इसके आये हैं जिसके बाद अब हम जब हम पढ़ेंगे इनके बारे में तो आपको बताया जाएगा कि क्या decision उसके निकल करके आया है fundamental duties रखी गई थी जो सम्विधान में पहले नहीं थी जब सम्विधान बना था हमारा तब उस समय fundamental duties नहीं रखी गई थी इसे 42nd constitutional amendment act पास करके 1976 में रखा गया था हमारे constitution में और इसका recommendation दिया गया था स्वर्ण सिंग कमिटी के द्वारा जब यह amendment किया गया था 40 second amendment तब 10 fundamental duties रख दी गई थी पार्ट 4a में जैसे ही आपको ए दिखता है या भी दिखता है कि किसी भी article या पार्ट के आगे letter दिखता है तो उसका मतलब होता है कि वह amendment करके बाद में आड़ किया गया पहले यह समिधान में नहीं था तो उसी तरह से पार्ट 4a में fundamental duties रखी गई थी उससमें 10 fundamental duties रखी गई थी और 86 amendment करके हमने एक और fundamental duties उसमें आड़ कर दी ती जाने कि आप टोटल 11 fundamental duties हमारे पास समिधान में है उसकी अंदर से कुछ duties हैं हम पढ़े हाना कि हम डिटेल में जरूर पढ़ेंगे लेकिन इसमें कुछ अधर हम पढ़े तो respect our constitution, national flag and national anthem, protect our sovereignty, unity and integrity, भाइचारा याने के common brotherhood among all the people, preserve rich heritage ये सभी जो और भी हैं इसमें 11 टोटल हैं तो ये सभी जो duties हैं हमारे उपर ये duty है कि हमें ये करना है लेकिन यदि हम ये नहीं करते हैं तो कोई इसके लिए हमारे उपर case नहीं कर सकता है ये हमारा responsibility है कि हमें ये करना है लेकिन यदि हम नहीं कर पाते हैं तो इसका कोई non-justiciable हैं ये कि इसके ओपर case नहीं हो सकता आप court में नहीं जा सकते हैं कि जिस तरह से आप DPSP के लिए आने के डिरेक्टि प्रिंसिपल्स के लिए आप court में नहीं जा सकते हैं उसी तरह से आप fundamental duties के लिए भ पढ़ेंगे आगे अगला प्रोविजन हमारा है secular state secular ये शब्द हमारे constitution में कहीं नहीं लिखा गया था शुरुवात में उसके बाद 42nd amendment जो की गई थी 1976 में उसमें secular शब्द एड़ कर दिया गया था प्रियेंबल में प्रियेंबल हमारे constitution से पहले लिखा गया है उसके आगे वर्ड आड किया गया था 42nd amendment के द्वारा और जो भारत के citizens है उनको liberty दी गई है belief faith worship की उसके बाद में law of equal protection दिया गया है आर्टिकल 14 आर्टिकल 15 है इसके लिए जिसके अंदर discrimination के बारे में बात किया गया है कि religion के बेस पर discriminate नहीं कर सकते हैं किसी को भी तो यह सब आप देख है जैसे हम देख सकते हैं यहां पर आप दिखें राइट टू इक्वालिटी जो है वो 14-18 आर्टिकल में है तो यानि 14 और 15 आर्टिकल की यहां बात की जा रही है जो secular state की तो वो राइट टू इक्वालिटी में आता है उसके बाद हम देख रहें राट टू जो freedom है दिया ग है इस समय हम देख रहें कि यह सभी आर्टिकल में दिया गया है कि आप रिलीजन के डिलेटिड क्या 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 आप कुछ कर सकते हैं या देश में हमारे सेकुलरिजम का concept यहां पर डिफाइन होता है उसके बाद में आर्टिकल 27 में लिखा गया है कि कोई प्रमोशन आप किस किसी पर्टिकुलर डिलीजन का जब करना चाहते तो उसके लिए कोई टैक्स वगेरा पे नहीं करना होता है जैसे कि पहले आप पढ़ेंगे तो एक जजिया टैक्स हुआ करता था जिसे की बाद में कैंसल कर दिया गया था तो उस तरीके कोई टैक्स किसी भी डिलीजन के उ इजुकेशन इंस्ट्यूशन है उसमें आप कोई भी डिलीजन इंस्ट्रेक्शन फॉलो नहीं कर सकते हैं स्टेट यहां पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण वर्ड है कि यदि जो भी इंस्ट्यूशन है वो स्टेट के द्वारा मैंटेन नहीं किया गया है तो आपके पास छ देखेंगे तो fundamental rights में आपको right to freedom of religion और cultural और educational rights इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा उसके बाद में article 44 है जिसमें लिखा गया कि एक uniform civil court होना चाहिए citizens के उपर और यह जो आर्टिकल है यह आता है हमारे DPSP में जो की directive principles है उसके अंदर आएगा और याने कि यह आप court में इसके खिलाफ नहीं जा सकते यह एक provision है कि आपको यह देना है ठीक है यह ज़रूर नही है कि यह नहीं मिल रहा है हमें तो हम court में चलेगे बाकी जो provisions उपर हमने देखे वह उसके लिए आप बोल सकते हैं कि यह provisions लागू किये जाने चाहिए जरूरी है इस तरह से उसके बाद में हमने western concept जो secularism का है जाने के जो ब्रिटिश है या वहां की जो countries है वहां पर जो secularism का concept है वो कैसा है कि religion और जो legislator है उनको पूरी तरह से अलग रखा गया कि बिल्कुल separate रखा गया कि religion का कोई interference नहीं रहेगा legislation में और भारत का जो secularism का concept है उसमें यह है कि जो हमारा legislature है वो हमारे religions को support करेगा और यह नहीं कि promote कर रहे है किसी भी religion को लेकिन जो legislature है वो support करेगा सभी religions को इस तरह से हमने हमारा concept रखा गया तो जो हमारा concept है वो positive concept कहा जाएगा और हमारे जो है जो जो country है वो multi religious है और और जो हमारा positive concept है तो जो बिटिश का या फिर western countries में जो secularism को concept है उसे negative concept कहा जाते हैं इसके बाद में हमने पहले communal representation के बारे में पढ़ा था communal award के बारे में पढ़ा था राम से mcdonald लेकर के आए थे हमारे पिछले lectures में आपको मिल जाएगा इसके बारे में हमने काफी अच्छ डीटेइल में study की थी तो communal representation को हटा कर reservation of streets हमने भा हमारे constitution में रखी है और इस reservation of streets में जो है schedule cards schedule tribes इन सब के लिए हमने reservation रखी गई है तो यह reservation रखी है हालंकि और इसका मतलब यह नहीं है कि जो कम्यून रिप्रेजेंटेशन का concept था वैसा नहीं है यहापर और कुछ वोमेन के लिए भी प्रोविजन रखे गए हैं तो उस तरह से जो reservation है वो जरूर है हमारे constitution में और उसका मतलब यह था उस समय कि एक बराबर एक equality लानी थी कि जो निचले इन्हें कहा जाता था कि यह इस तरीके के cast हैं यह tribes हैं तो उन्हें आप हमारे बराबरी यह जो सफी के बराबर रखने के लिए यह provisions लाए गए थे उस समय तो equality का concept यहाँ पर कहा जा सकता है उसके बाद में एक universal adult franchise राए गए थे इसका मतलब यह कि कोई भी जो देश का नगरीख है वो वोट कर सकता है उसे वोट करने का हग दिया गया था जो 18 years के अबाओ है यह 18 years पहले नहीं था पहले 21 साल रखा गया था की कि साल से जो बड़े हैं उन्हें वोट करने का हग दिया गया था और उसको खटा करके 18 years कर दिया गया था यह 61st बिटेन ने भी 1926 में अपने देश में इस तरीके का कंसेप लाए थे सिंगापूर को और भी ज़्याद समय लग गया था जो कि हमारे देश आजाद होने के बाद उन्होंने अपने देश में यह लागू किया है और वो भी काफी देर बाद लागू किया था तो इस तरह से जो अब यह जो स्टेप उठाया था यह जो काम किया गया था इसे काफी बोर्डश्परिमेंट का आ जाता हैं क्यों बन गया कि हमारे देश हैं काफी वास्ट हैं बहुत ज्यादा पॉपूलेशन है यहांपर पावर्ती रेट कि ज्यादा थी पूर लोग थे गडिवी थी उसक तो यह सभी कारण थे लेकिन फिर भी हमारे देश में यह concept लाया गया तो यह काफी बोल्ड experiment था काफी remarkable experiment था और काफी सही काम उस समय किया गया था क्यूं का क्यूं यह सही decision था उस समय तो उसका कारण यह कि इससे democracy काफी broad based हो गई कि सभी को समान हग दिया गया डेमोक्रसी का एक अच्छा उधारन हमारे देश बनकर के सामने आया था उसके बाद में self respect और prestige सभी बनता इंसानों को मिल गई थी आपर सभी भारती नागरिकों को मिल गई थी कि सभी को थी कि आप कोई भी हो आप वोट कर सकते हैं भारत में तो सभी बराबर और सभी की एक self respect maintain किया गया उसके बाद में जो इक्वालिटी का concept है इसी की बात हम कर रहे थे कि सभी सभी बराबर हैं इसके सामने को स्कूरिशन के सामने कि पर एक single citizenship है पुरे देश में इसके बार में पहले बात कर चुके हैं USA में single citizenship नहीं है जैसे जिसे में national citizenship अलग है state citizenship अलग है भारत में इसक्रिमिनेशन ना हो कुछ special provisions के लिए किये गए हैं सेडूर tribes के लिए कास्ट के लिए कुछ tribal areas के लिए किये गए हैं जो North East में अभी भी रखे गए हैं जैसे schedule 6 में रखा गया है उनके बारे में हम detail में आगे पढ़ेंगे लेकिन citizenship जो है वो एक ही है पूरे देश में यहां पर बहुत ही मतवपूंड बात है उसका कुछ independent bodies बनाए गए जो कि समविधान से अलग है यानि कि समविधान में यह नहीं है क कि किसी को इनने follow करना है यह अपने आप independent अपना काम कर सकते हैं यह खुद अपना decision ले सकते हैं तो यह कैसी bodies थी तो election commission एक body है उसमें से जो Parliament के, State legislature के और और वाइस-प्रेजिएंट के elections करवाता है तो यह एक independent body है यह खुद ही elections करवा सकता कि अपना decision ले सकता है कि कभ to Ital general of India यह audit करता है accounts का जो Central State के account tenía expenditure उन सब के बारे में account करते है कि कि किस तरह से खर्चा हो रहा है थो उन सबी चीजहों को अकाट करते है इसके बारे में detail में काफी काफी अच्छे से पढ़ेंगे इस सबी सबी Dopkeys बारma फिलाल हम यह समय लेते हैं कौनसी कौनसी बॉडी इंडिपेंडेंट है उसके अपने UPSC है Union Public Service Commission यह एक्जाम्स कंड़क कराता है और साथ में एडवाइस करता है प्रेजिडेंट को कुछ मैं सब्सक्राइब मैं यह वह सुच सब्सक्राइब लेकिन funded fund of India से रहता है और independent either ynशाय कि क्या इस तरह से maintained जिसे हम पहले judiciary को वार में पड़ा तक उनका वाद उनको service conditions fix है उनकी तो यह भी उसी तरह से independent है प्रेस्ट की मपभी की है कि बाद कर लें हम है इंपर्जने आइं के बार गूंशी सिचुएशन को लागु किया जा सके देश में तो तीन तरीके के अमर्जसी नहीं था यहाँ पर इंटर्नल डिस्टर्वेंस यह वर्ड यूज किया जाता था तो जब देश में आर्टिकल 352 में लिखा गया है उसके अदर दो कारण है जब स्टेट अमर्जेंसी लगाई जा सकती है पहला कारण यह कि जब आर्टिकल 352 में लिखा गया है या पिर जो सेंटर ने आदेश दिये हैं सेंटर का जो डायक्शन से उसे फॉलो नहीं कर रहा है तब प्रेजेंट्स रूल लगाया जा सकता है यह लिखा गया आर्टिकल 365 में उसका फ्रैनेशल एमर्जेंसी है जब फाइनेशल सेविलिटी प और जब एमर्जेंसी लगाई जाती है तब सेंटर गवर्मेंट पूरी तरह से पावरफुल हो जाती है और फेडरल सिस्टम को युनिटरी सिस्टम में बदल दिया जाता है तो यदि आप से कोई सवाल पूछेंगी फेडरल सिस्टम जो हमारा है वो युनिटरी सिस्टम मे है हमारे देश में एक सेंटर पर है एक स्टेट पर है और एक जो हमने 73 और 74 अमेंडमेंट करके पंचायत और मुन्सिपालिटीज को आड़ किया गया तो वो थर्ड टायर गवर्मेंट हो गई है 73 अमेंडमेंड किया गया थे 1992 में और पार नईन और 11 न डोनों को ऐड़ और रहे वो उसे ब्सक्रा से दिया गया तै जो कि ट्वेल्थ शेडियूल है उसे एड़ कर दिया गया था और इसमें मिंसिपार्टीज कही गई है जो कि अर्बन लोकल गवर्मेंट्स है तो इस तरह से हमने आज फीचर्स ऑफ गवर्मेंट्स हमने पूरा कर लिया है इसके अंदर आपको कोई भी डाउट है या फिर पहले की जो भी लेक्चर से उसमें कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजेगा और आगे हम नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा प्रियम्बल के अगले लेक्चर में और मिलते नेक्स लेक्चर में थैंक्यू अ